एक गांव में एक धोबी रहता था। उसके पास एक गधा और एक कुत्ता था। वह उन दोनों की बहुत अच्छी देखभाल करता था। वे दोनों भी अपने मालिक की हर बात मानते थे। गधा उस धोबी के कपड़ों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में उसकी मदद करता तो वहीं कुत्ता उसके घर की रखवाली करता था। एक दिन रात को जब धोबी सोया हुआ था तो उसके घर में दो चोर आ गए। कुत्ते को पता लग गया कि घर में कोई घुसा है, जिससे वह बहुत तेज तेज भौंकने लगा। जिस वजह से धोबी और उसके पड़ोसियों की नींद खुल गई और वे दोनों चोर पकड़े गए। धोबी ने अपने कुत्ते की बहुत प्रशंसा की और बोला।
मुझे गर्व है कि मेरे पास ऐसा कुत्ता है।
उस दिन से गधा सोचने लगा कि उसका मालिक कुत्ते को उससे ज़्यादा बेहतर समझता है और वह कुछ ऐसा करने का सोचने लगा जिससे उसका मालिक उसकी भी प्रशंसा करे। ऐसे ही दिन बीतते गए। फिर एक दिन वे दोनों चोर फिर से उस घर में आ गए। उस दिन गधा जाग रहा था। उसने चोरों की बात सुनी। तब एक चोर बोला।
ध्यान से, बाहर कुत्ता सोया है, वो कहीं जाग ना जाए।
ये सुनकर वह गधा सोचने लगा कि अगर वह आज इन चोरों को पकड़वा दे तो उसका मालिक उसकी भी बहुत तारीफ करेगा। और वह तेज तेज चिल्लाने लगा, जिससे चोर तो भाग गए लेकिन धोबी की नींद खुल गई और धोबी गुस्से में आकर उस गधे को पीटने लगा। पीटते पीटते धोबी ने गधे को बोला।
आज के बाद अगर तू ऐसे चिल्लाया तो तुझे और ज़्यादा मार पड़ेगी।
इससे गधे को बहुत दुख हुआ। फिर गधे के पास ये सब देखकर कुत्ता आया और बोला।
गधे भाई, तुम्हारा जो काम है वही काम करो, मेरा काम मत करो। गधे हो गधे ही रहो, कुत्ता बनने की कोशिश मत करो।
तो बच्चों, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें अपने काम को ही अच्छे से करना चाहिए। दूसरों की सफलता को देखकर उनका काम नहीं करने लगना चाहिए, क्योंकि सब में अलग अलग काबिलियत होती है।